डैम पर पिकनिक मनाने गए छह छात्रों की डूबने से मौत। Jharkhand के हजारीबाग से बड़ी खबर है। हजारीबाग जिले के लोटवा बांध में मंगलवार को बारहवीं कक्षा के छह छात्र डूब गए, जहां वे विद्यालय से बंक मारकर पिकनिक मनाने पहुंचे थे। इससे उनके घरों में मातम छा गया। बता दें कि छात्रों की उम्र 17 से 18 साल के बीच थी। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren ने छात्रों की मौत पर शोक व्यक्त किया। मीडिया की खबरों को माने तो छात्रों की उम्र 17 से 18 वर्ष के बीच बीच बताई जा रही है। यह घटना हजारीबाग शहर से लगभग 25 किलोमीटर दूर बांध में सुबह 11 बजे के आसपास हुई। खबरों को माने तो छात्र मंगलवार सुबह वर्दी में अपने घरों से निकले, लेकिन कक्षाओं में शामिल नहीं हुए और इसके बजाय बांध पर चले गए। बताया गया है कि कुल मिलाकर कक्षा 12 के 18 छात्र मंगलवार को अनुपस्थित थे। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने ट्विटर यानी एक्स पर कहा, हजारीबाग जिले के लोटवा बांध में छह बच्चों के डूबने की खबर अत्यंत दुखद और दर्दनाक है। मैं परिजनों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करता हूं। Jharkhand में गरीबों को मिलेगा तीन कमरे का पक्का मकान। Jharkhand वासियों के लिए बड़ी बड़ी खुशखबरी है। सरकार की ओर से एक बहुत अच्छी योजना है। जिनके पास अपना पक्का मकान नहीं है, उन्हें सरकार तीन कमरों का पक्का मकान देगी। सरकार पीएम आवास की तर्ज पर अबुआ आवास योजना इसी वर्ष शुरू करने जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार सरकार ने तीन साल में पंद्रह हजार करोड़ रुपए खर्च कर आठ लाख आवास बनाने का लक्ष्य रखा है। वहीं चालू इस वित्तीय वर्ष में इस योजना के लिए 4107 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। लाभार्थियों को दो लाख की लागत से तीन कमरों वाला मकान दिया जाएगा। इस योजना की घोषणा मुख्यमंत्री hemant soren ने स्वयं 15 अगस्त 2023 को की थी। इस योजना की लाभ की बात करें तो यह योजना का लाभ उन लोगों को मिलेगा जिनके कच्चे घर हैं, वह विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह के परिवार, प्राकृतिक आपदा के शिकार परिवार, कानूनी तौर पर रिहा किए गए बंधुआ मजदूर, वैसे परिवार जिन्हें पीएम आवास योजना या बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास योजना का लाभ नहीं मिला है। आचार संहिता उल्लंघन के मामले में Jharkhand के cm hemant soren को मिली बड़ी राहत। Jharkhand के cm hemant soren की क्रिमिनल रीट पर मंगलवार को Jharkhand उच्च न्यायालय में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने उनके खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक लगाते हुए उन्हें अंतरिम राहत प्रदान की। बता दें कि मामले की अगली सुनवाई के लिए 21 नवंबर की तारीख निर्धारित की गई है, जिसमें पूर्व राज्य सरकार से जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया है।
बता दें कि वर्ष 2014 के चुनाव के दौरान मुख्यमंत्री hemant soren अपनी पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार करने गए थे। उस दौरान उन पर आचार संहिता उल्लंघन करने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज की गई थी। पूर्वी सिंहभूम जिले की निचली अदालत में इसकी सुनवाई चल रही थी। उन्होंने इस कार्रवाई पर रोक लगाने और उनके खिलाफ दर्ज जी हाँ दर्ज प्राथमिकी को निरस्त करने की मांग करते हुए cm hemant soren ने jharkhand उच्च न्यायालय में क्रिमिनल रीट दाखिल की थी। लालू यादव की जमानत के खिलाफ सीबीआई की अर्जी पर सुनवाई टली। चारा घोटाले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जमानत को चुनौती देने वाली सीबीआई की अर्जी पर सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई टल गई है। खबरों को माने तो अब इस मामले में सुनवाई अगली तारीख पर होगी। हालाँकि इसको लेकर तारीख तय नहीं की गई है। जब तारीख तय होगी तो फिर इस मामले में अगली सुनवाई होगी। फिलहाल सीबीआई की अर्जी पर सुनवाई टाल दी गई है। वहीं लालू यादव को वकील कपिल सिब्बल कोर्ट में दलील देते हुए कहा कि क्योंकि याचिकाएँ 14-15 महीने की देरी से दायर की गई हैं, जबकि लालू यादव पहले से ही रिहा हो चुके हैं। पिछली सुनवाई में भी कपिल सिब्बल ने कहा था कि इस मामले में लालू यादव ने 42 महीने जेल में काटे हैं, उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है। लालू प्रसाद यादव की जमानत रद्द करने की सीबीआई की याचिका का विरोध अब सुप्रीम कोर्ट से खारिज करने की अपील की थी। इलेक्शन में फेक मैसेज से निपटने की तैयारी, व्हाट्सएप पर कसेगा कानूनी शिकंजा। लोकसभा इलेक्शन का वक्त नजदीक आ रहा है। इलेक्शन के दौरान सोशल मीडिया पर फेक मैसेज और डीप फेक मैसेज की बाढ़ आ जाती है। व्हाट्सएप पर ऐसे मैसेज सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं। अमेरिकी इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली मैसेजिंग सर्विस है। ऐसे में सरकार ने डीप फेक और स्पैम मैसेज से निपटने की तैयारी पूरी कर दी है। अगले वर्ष होने वाले आम चुनाव को देखते हुए सरकार एक कानून बनाने पर विचार कर रही है। व्हाट्सएप को कानूनी शिकंजे में लाने के लिए ऐसा किया जा सकता है। अगर सरकार कोई कानून लाती है तो व्हाट्सएप को डीप फेक या फेक मैसेज भेजने वाले की डिटेल्स बतानी होगी। इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म सरकार को बताना होगा कि डीप फेक या फेक मैसेज सबसे पहले किसने सेंड किया। मेटा के प्लेटफॉर्म के अनुसार ऐसा करने से लोगों की प्राइवेसी कमज़ोर होगी। वैसे भी कंपनी दो लोगों के बीच की बातचीत की जानकारी नहीं रखती है। अब छात्रों का भी बनेगा अपार कार्ड, मिलेंगे कई बड़े फायदे। छात्र छात्राओं को मदद देने के लिए अब केंद्र सरकार ने एक और कदम बढ़ाया है।
अब हर विद्यार्थी के लिए आईडी तैयार की जाएगी, जिसमें उनकी सारी एकेडमिक जानकारी दर्ज होगी। इस आईडी का नाम अपार कार्ड रखा गया है। इस कार्ड में छात्र छात्राओं की एक एक डिटेल होगी। इस कार्ड के बनने के लिए अभिभावकों से स्वीकृति ली जाएगी। अपार का मतलब ऑटोमेटेड परमानेंट एकेडमिक अकाउंट है। देश भर के सभी स्कूलों के विद्यार्थियों का अपार आईडी तैयार होगा। नामांकन प्रोसेस में भी आने वाले समय का इसका उपयोग होगा। इस कार्ड में दी गई यूनिक आईडी की मदद से किसी भी जगह स्थित स्कूल को विद्यार्थी की डिटेल प्राप्त हो जाएगी। अपार कार्ड में विद्यार्थी की कई जानकारी होगी, जिनमें नाम, पता, जन्मतिथि, फोटो, एजुकेशन लोन, स्कॉलरशिप, बच्चे की खेलकूद की एक्टिविटी, अवार्ड, ये पूरी जानकारी आईडी में मौजूद रहेगी। बता दें कि छात्र छात्राओं को एक आवेदन पत्र दिया जा रहा है, जिसे अभिभावकों की ओर से भरवा कर जमा कराया जाएगा। यदि किसी छात्र को स्कूल बदलना पड़ता है तो भी कोई असर नहीं होगा। इस कार्ड, जी हाँ, इस कार्ड नंबर वही रहेगा जो पहले था। आने वाले समय में इसका यूज जरूर हो जाएगा। आर्मी में ग्रुप सी के इकतालीस हजार पदों पर भर्ती के लिए जल्द होगी अधिसूचना। मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज यानी एमईएस आधिकारिक पोर्टल पर आर्मी एमईएस भर्ती 2023 के माध्यम से ग्रुप सी पदों को भरने वाली है। रक्षा क्षेत्र में करियर के अवसरों की तलाश कर रहे युवाओं के लिए ये एक सुनहरा मौका साबित हो सकता है। एमईएस भर्ती अभियान के तहत ग्रुप सी की कुल इकतालीस हजार आठ सौ बाईस मेट एमटीएस और स्टोर कीपर रिक्तियों को भरने वाला है। भारतीय सेना एमईएस भर्ती 2023 ऑनलाइन पंजीकरण प्रक्रिया एमईएस द्वारा M E S dot G O V dot I N slash पर आधिकारिक अधिसूचना जारी होने के बाद शुरू हो सकती है। आर्मी एमईएस भर्ती 2023 ग्रुप सी के इकतालीस हजार आठ सौ बाईस पदों के लिए आयोजित होने वाली है। ऑनलाइन आवेदन के लिए मात्र, जी हां, पात्र उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालयों से दसवीं या बारहवीं पास या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। चयन प्रक्रिया में दस्तावेज सत्यापन, स्क्रीनिंग, लिखित परीक्षा, चिकित्सा परीक्षा और साक्षात्कार शामिल हैं। सेना एमईएस भर्ती 2023 अधिसूचना आधिकारिक पोर्टल पर एमईएस रिक्ति 2023 विवरण के साथ जारी की गई है। शैक्षिक योग्यता, आयु सीमा, ऑनलाइन पंजीकरण तिथियां, चयन प्रक्रिया, आवेदन शुल्क आदि जैसी सभी जानकारी के साथ सेना एमईएस भर्ती 2023 के लिए सेक्स मैरिज को मान्यता देने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार। सुप्रीम कोर्ट ने सेम सेक्स मैरिज को मान्यता देने से मना किया। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice Sanjay Kishan Kaul, justice Ravindra Bhat, justice Hima Kohli और जस्टिस पीएस नरसिम्हा की पाँच जजों की बेंच ने निर्णय सुनाया है।
सर्वोच्च न्यायालय ने 10 दिन लगातार सुनवाई करने के बाद इसी वर्ष 11 मई को इस मामले पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। सरकार ने सेम सेक्स मैरिज का किया था विरोध। सेम सेक्स मैरिज को मान्यता देने की मांग करते हुए कुल 21 याचिकाएँ सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गईं। इस याचिकाओं की, जी हाँ, इस याचिकाओं में मांग की गई है कि स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत सेम सेक्स मैरिज को कानूनी इजाज़त दी जाए। सरकार ने याचिकाओं का विरोध करते हुए कहा था कि ये मसला विधायिका के अधिकार क्षेत्र में आता है और कोर्ट को उसमें दखल नहीं देना चाहिए। सरकार का कहना है कि समलैंगिक शादियों को मान्यता मिल जाने के बाद तलाक, संतान, गोद लेने और अलगाव की स्थिति में पत्नी और बच्चों के भरण पोषण की ज़िम्मेदारी से जुड़े तमाम कानूनों को लागू करने में दिक्कतें आएँगी। केंद्र सरकार ने ये भी कहा है कि इस तरह की शादी को मान्यता देने से समाज पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। हालाँकि सरकार सेम सेक्स कपल्स की समस्याओं के समाधान के लिए कमेटी बनाने के लिए तैयार है। केंद्र सरकार ने किया चार राष्ट्रपति वीरता पदकों को एक। केंद्र सरकार ने तत्काल प्रभाव से चार राष्ट्रपति वीरता मेडल्स को एक पदक बना दिया गया है। इसे वीरता के लिए राष्ट्रपति पदक कहा जाएगा। इससे पहले पुलिस, अग्निशमन सेवा, होमगार्ड और नागरिक सुरक्षा और सुधार सेवा के लिए अलग अलग दिए जाते थे। गौरतलब है कि पुलिस को लंबी सेवा, अच्छा आचरण, कर्तव्य के प्रति समर्पण, दक्षता, किसी अभियान में भागीदारी या किसी ऑपरेशन के लिए से पुलिस को सम्मानित करने के लिए मेडल दिया जाता है। पुलिस के अलावा सेना को भी अशोक चक्र, वीर चक्र और कीर्ति चक्र जैसे पदक से सम्मानित किया जाता है। रक्षा मंत्रालय सशस्त्र बलों और केंद्रीय गृह मंत्रालयों के वीरता पुरस्कारों के लिए वर्ष में दो बार सिफारिशें आमंत्रित करता है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर और स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर घोषित किए जाने वाले पुरस्कारों की घोषणा के लिए आमतौर पर अगस्त के महीने में सिफारिशें आमंत्रित की जाती हैं। पुलिस सेवा और अर्धसैनिक बल को बहादुरी के लिए शौर्य पुलिस, जी हाँ, पुलिस पदक दिया जाता है। यह पुलिस को दिए जाने वाला सर्वोच्च पदक है। इसके बाद केंद्र सरकार की अनुशंसा पर दिया राज्य सरकार पराक्रम मेडल देती है, जो देश की सुरक्षा के लिए चलाए गए किसी बड़े ऑपरेशन के दौरान जान दांव पर लगाने वाले जवानों को दिया जाता है।